Friends, welcome to Diksha Educational Hub. आज हम लेसन प्लान बनाना सीखेंगे। लेसन प्लान कैसे बनाया जाता है, कैसे उसका फॉर्मेट तैयार किया जाता है। लेसन प्लान को हिंदी में पाठ योजना भी कहते हैं। जब आप B.Ed या बीटीसी कर रहे होते हैं तो उस समय ट्रेनिंग के लिए school में internship करवाई जाती है। internship के दौरान आपको क्लास में पढ़ाना होता है। अच्छे रूप से पढ़ाने के लिए आपको पहले पाठ योजना बनानी होती है। तो देखते हैं कैसे हम लोग पाठ योजना बनाते हैं। पहले हम लोग विद्यालय का नाम लिखते हैं, जहां आप पढ़ाने जाएंगे, जहां आपका ट्रेनिंग होगा, वहां जिस school में ट्रेनिंग होगा आपका, वहां यहाँ मेंशन करेंगे नाम। फिर है छात्राध्यापक का नाम, मत मीन्स आपका नाम, आप अपना नाम यहाँ लिखेंगे। फिर है रोल नंबर, आपके कॉलेज में आपका रोल नंबर क्या है यहाँ लिखिएगा। फिर है कक्षा, आपका कौन सा क्लास का आप लेसन प्लान बनाए हैं वो क्लास यहाँ लिखेंगे। फिर है कालांश, कितने कितने पीरियड में आपका क्लास होगा वो लिखेंगे, किस पीरियड में आपका क्लास होगा। अवधि, कितने टाइम का, कितने मिनट्स का आपका क्लास होगा, ज़्यादातर फोर्टी या फोर्टी फाइव मिनट्स का ही क्लास होता है। यहाँ डेट लिखेंगे आप। फिर हो गया यहाँ सब्जेक्ट, सब्जेक्ट में विषय में आप जिस विषय का आप पाठ योजना तैयार कर रहे हैं यहाँ लिखेंगे। प्रकरण मीन्स होता है टॉपिक, आप किस टॉपिक पे लेसन प्लान तैयार कर रहे हो यहाँ इस टॉपिक को लिखेंगे। फिर है हमारा टीचिंग मेथड, शिक्षण विधि, किस विधि का आप पढ़ाने में यूज करेंगे, किस विधि से आप पढ़ाएंगे बच्चों को, आप वो यहाँ लिखेंगे। फिर है हमारा शिक्षण सहायक सामग्री, टीचिंग एड्स, आप किस किस टीचिंग एड्स का यूज करेंगे पढ़ाते समय, जैसे चौक, डस्टर, पॉइंटर, ये यहाँ पर मेंशन करेंगे। फिर है हमारा सामान्य उद्देश्य, सामान्य उद्देश्य सब्जेक्ट से रिलेटेड होता है और विशिष्ट उद्देश्य आपका टॉपिक से रिलेटेड होता है, यहाँ लिखेंगे। ये हमारा फर्स्ट पेज में आ जाएगा। सेकंड पेज में हम छात्रों का पूर्व ज्ञान, छात्र क्या जानते हैं पहले से, जो टॉपिक आप पढ़ाने जा रहे हैं वो लिखेंगे। प्रस्तावना, इसमें बच्चे लोग से आप तीन चार क्वेश्चन करेंगे, जिस जो टॉपिक आप पढ़ाने जा रहे हैं उससे रिलेटेड, और क्या बच्चे जवाब देंगे वो इसमें लिखेंगे आप। फिर है उद्देश्य कथन, जैसे आप जो टॉपिक पढ़ाने जा रहे हैं उसके बारे में बताएंगे कि बच्चों आज हम ये टॉपिक पढ़ाने जा रहे हैं।
नेक्स्ट पेज में आपका आ जाएगा प्रस्तुतिकरण। इसमें आप सबसे पहले शिक्षण बिंदु क्या क्या टीचिंग पॉइंट है आपका यहाँ मेंशन करेंगे। छात्राध्यापक क्रिया क्रियाशीलन, आप क्या क्या पढ़ाएँगे, ब्लैक बोर्ड वर्क करेंगे, वो यहाँ मेंशन करेंगे। छात्र क्रियाशीलन मतलब स्टूडेंट का एक्टिविटी क्या है आप इसमें लिखेंगे, वो क्या कर रहे थे उस टाइम, सुन रहे थे, क्या कर रहे थे, एंजॉय कर रहे थे। फिर होता है श्यामपट कार्य, आप यहाँ पर जो जो ब्लैक बोर्ड वर्क करेंगे यहाँ पर लिखेंगे। फिर होता है मूल्यांकन। मूल्यांकन में आप बच्चों से जो पढ़ाएँगे उससे रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे और पूछेंगे बच्चे जवाब दे पाते हैं कि नहीं। मूल्यांकन से आप जानते हैं कि जो हम पढ़ाए हैं बच्चे लोग कहाँ तक उसे समझ पाए हैं। फिर लास्ट में आप पुनरावृत्ति फिर से रिपीट करते हैं, जो पढ़ाते हैं उससे रिलेटेड आप फिर से क्वेश्चन करेंगे बच्चे लोग से कि बच्चे लोग समझ पाएँ या नहीं। फिर जो जो बच्चे जवाब देंगे आप यहाँ लिखते जाएँगे और आपका क्वेश्चन यहाँ होगा। तीन चार पॉइंट आप बनाएँगे, तीन चार क्वेश्चन बच्चे लोग से करेंगे। उसके बाद आप होमवर्क गृह कार्य देंगे। गृह कार्य क्या देंगे यहाँ पर मेंशन करेंगे आप। उसके बाद आप किसके सुपरविजन में आप ट्रेनिंग कर रहे हैं, सुपरवाइजर कौन है आपका, उनका सिग्नेचर यहाँ होगा, पर्यवेक्षक का हस्ताक्षर। ये है हमारा लेसन प्लान। ऐसे हम लोग लेसन प्लान तैयार करते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.